हेलो एवरीवन, तो सेकंड शिफ्ट के Thermodynamics के क्वेश्चन हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। एक क्वेश्चन, अ, यहाँ पे पूछा गया है for an air standard diesel cycle और बोला गया हीट एडिशन और हीट रिजेक्शन, अ, किस तरह से की प्रोसेस होती है, ठीक है। तो देखो, जब भी हम बात कर रहे हैं एयर स्टैंडर्ड डीजल साइकिल की, तो आपका जो हीट एडिशन होता है वो कांस्टेंट प्रेशर पे हो रहा होता है, हीट एडिशन एट कांस्टेंट। ये आपका पीवी डायग्राम अगर मैं शो करूँ तो हीट एडिशन होता है आपका कांस्टेंट प्रेशर पे। एंड हीट रिजेक्शन की जब हम बात करते हैं, ये आपकी क्या होती है, स्टैंडर्ड डीजल साइकिल होती है। यहाँ पे हीट रिजेक्शन आपका हो रहा होता है एट कांस्टेंट वॉल्यूम, ठीक है। तो heat addition at constant pressure and heat rejection at constant volume, आपका ये ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। तो आपको ये आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन में, ठीक है। तो, अ, नेक्स्ट क्वेश्चन, अ, एंट्रोपी पे एक अच्छा क्वेश्चन है, इसको डिस्कस करते हैं। यहाँ पे गिवन डेटा क्या है पहले मैं आपको दे देता हूँ, ठीक है। गिवन डेटा क्या है, देखो क्वेश्चन को रीड करता हूँ पहले। 1 KG of air in a closed system undergoes an irreversible process from an initial state of P1 and T1 to a final state of P2 and T2. If the gas constant of air is 287 joule per kilogram Kelvin and the ratio of specific heats is what? Gamma is equal to 1.4, then change in specific entropy in joule per kilogram Kelvin of the air in the process is. तो आपको स्पेसिफिक यहाँ पे एंट्रोपी का चेंज निकालना था, ठीक है ना। यहाँ पे देखो जो प्रोसेस को उसने इरिवर्सिबल प्रोसेस बोला है, तो इससे आपको कंफ्यूज होने की नीड नहीं है। इनिशियल स्टेट पे आपको प्रॉपर्टीज पता है, फाइनल स्टेट पे आपको प्रॉपर्टीज पता है। अगर आपको इनिशियल और फाइनल स्टेट पता है तो एंट्रोपी का चेंज आप कैसे भी निकालो सेम रहेगा, एंट्रोपी आपकी प्रॉपर्टी होती है, ठीक है। तो यहाँ पे हमें क्या है, इनिशियली और फाइनली प्रॉपर्टीज पता है। हम आइडियल गैस के लिए क्या करने वाले हैं, डायरेक्ट फॉर्मूले को अप्लाई करने वाले हैं। देखो मैंने आपको हमेशा बताया कि एंट्रोपी का जो क्वेश्चन होता है वो इजी होता है जनरली। तो देखो यहाँ पे जो क्वेश्चन आया है बहुत इजी है। इनिशियली आपको जो प्रॉपर्टीज पता है, क्या पता है, P1 बोला है 1 बार और T1 बोला है आपके लिए 27 डिग्री सेल्सियस। इसको मैं केल्विन में चेंज कर लेता हूँ, ये आ रहा है आपका 300 केल्विन। और फाइनल स्टेट पे आपको प्रॉपर्टीज पता है, फाइनल स्टेट पे क्या क्या दिया हुआ है, फाइनली आपको प्रेशर दिया है अगेन 3 बार और टेम्परेचर दिया हुआ है T two one twenty seven degree Celsius. तो इसको भी मैं केल्विन में चेंज कर लेता हूँ तो हो जाएगा आपका 400 केल्विन, राइट। इसके अलावा आपको आर की वैल्यू दी हुई है, आर स्पेसिफिक गैस कांस्टेंट की 287 जूल पर किलोग्राम केल्विन, ये आपको आर की वैल्यू दी है। एंड गामा की वैल्यू दी है, गामा की वैल्यू दी है आपको व्हाट, गामा दिया है 1.4, ठीक है। इंट्रोपी चेंज आपसे पूछा गया है, तो देखो स्पेसिफिक एंट्रोपी चेंज जो होगा डेल्टा एस ये हो जाएगा आपका टेम्परेचर और प्रेशर के टर्म्स में आपको वैल्यूज दी हैं इनिशियल और फाइनल, तो हम आइडियल गैस के लिए क्या लिख सकते हैं, C P L N T two by T one minus R L N P two by P one, ठीक है। तो देखो यहाँ पे आपको सी पी की नीड है, सी पी आप निकाल सकते हैं, गामा और आर, आर अगर आपको पता है तो क्या हो जाएगा, C P is equal to what, gamma R upon gamma minus one. तो गामा की वैल्यू 1.4, ये क्या है 287 अपॉन what 1.4 minus one. जब इसको आप सॉल्व करोगे तो ये वैल्यू आती है 1004.5 जूल पर किलोग्राम केल्विन, ठीक है। तो ये आपकी सीपी की वैल्यू आ जाएगी, यहाँ से सीपी की वैल्यू को पुट कर देंगे 1004.5 एल एन, टी टू की वैल्यू है 400, टी वन की वैल्यू है आपकी 300, माइनस आर 287 दिया हुआ है, एल एन पी टू की वैल्यू है 3 और पी वन की वैल्यू 1। जब आप इसको कैलकुलेट करोगे तो आपकी वैल्यू आएगी माइनस में और ये वैल्यू आती है 0.02633, ठीक है। ये वैल्यू अभी क्या होगी आपकी, सॉरी ये वैल्यू आपकी, आई एम रियली सॉरी, मैंने यहाँ पे ऑलरेडी जो वैल्यूज़ ली हैं वो किसमें ली हैं, जूल में ली हैं। तो जो आपकी वैल्यू आएगी फाइनली वो यहाँ पे आएगी 26.32 अराउंड, ये वैल्यू आएगी माइनस में और ये होगा आपका जूल पर किलोग्राम केल्विन, ठीक है ना। तो ये हो जाएगा आपका आंसर, ठीक है। तो ये आपका ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, माइनस ट्वेंटी सिक्स पॉइंट थ्री, ठीक है, माइनस ट्वेंटी सिक्स पॉइंट थ्री। और जो भी आपसे आंसर पूछा गया था वो किसमें पूछा गया था, जूल पर किलोग्राम केल्विन में पूछा गया था, तो आपका आंसर ये करेक्ट हो जाएगा, राइट। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे हम लोग, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आरएसी से है, कुछ भी नया नहीं है, सिमिलर टाइप ऑफ क्वेश्चन आपसे पहले भी पूछा जा चुका है प्रीवियस GATE एग्जामिनेशन में, ठीक है। तो पहले मैं क्वेश्चन आपको रीड करते हैं, फिर देखते हैं कि क्या किस, अ, फिर डिस्कस करते हैं क्वेश्चन को, राइट। क्वेश्चन में बोला गया है moist air at 105 kilopascal 30 degree Celsius and 80 degree, 80% relative humidity flows over a cooling coil in an insulated air conditioning duct. Saturated air exit the duct at 100 kilopascal and 15 degree Celsius. The saturation pressure of water at 30 degree Celsius and 15 degree Celsius are 4.24 and 1.7 kilopascal respectively. Mass of water condensed in the duct in gram per kilogram of dry air. ठीक है, आपको कैलकुलेट करने के लिए बोला है। इसके अलावा आपको मॉलिक्यूलर वेट दिया हुआ था वाटर वेपर का एंड एयर का, ठीक है, ये आपको 18 दिया हुआ है वाटर वेपर के लिए और 28.94 दिया हुआ है आपको किसके लिए, एयर के लिए, राइट। तो देखो एक बोला है एक डक्ट है कुछ इस तरह का, ठीक है, यहाँ पे एक कूलिंग कॉइल में ले ले रहा हूँ, ठीक है। तो हो क्या रहा है कि जो भी मॉइस्ट एयर है, इनिशियली जो मॉइस्ट एयर है, मॉइस्ट एयर मतलब वाटर वेपर होगा प्लस ड्राई एयर होगी, मतलब कुछ ड्राई एयर वाला पार्ट होगा, कुछ वाटर वेपर वाला पार्ट होगा। और यहाँ पे जो प्रेशर गिवन है P one, total pressure given है, कितना दिया हुआ है आपको 105 किलोपास्कल जो दिया है वो टोटल प्रेशर दिया है आपको यहाँ पे, और टी वन की वैल्यू दी है आपको 30 डिग्री सेल्सियस, राइट। यहाँ पे आपको रिलेटिव ह्यूमिडिटी फाइव वन दिया हुआ है 80%, तो मैं पॉइंट एट लिख दे रहा हूँ, ठीक है। ये आपको इनिशियली जो मॉइस्ट एयर है वो उसके बारे में आपको ये सब बताया गया है। ये मॉइस्ट एयर एंटर कर रही है इस डक्ट में, और जब ये एंटर कर रही है और यहाँ से पास कर रही है इस कूलिंग कॉइल के पास से, तो इसमें से कुछ वाटर वेपर, यहाँ पे जो भी मॉइस्चर है जिसमें जो वाटर वेपर था वो कुछ वाटर वेपर क्या हो जा रहा है, इस कूलिंग कॉइल के कांटेक्ट में आके क्या हो जा रहा है, कंडेंस हो जा रहा है, ठीक है। और मैं बोल रहा हूँ कि ये कुछ जो भी मास कंडेंस हो रहा है वो यहाँ पे कंडेंस हो जा रहा है, ठीक है। ये एम एफ है। और अब ये क्या है, ये मॉइस्चर यहाँ से पास कर रही है, तो एग्जिट पे आपको अगेन कंडीशन दी हुई है। एग्जिट पे क्या क्या दिया हुआ है, एग्जिट पे बोला है कि सैचुरेटेड स्टेट है, सैचुरेटेड स्टेट है। और सैचुरेटेड स्टेट का मतलब क्या हो जाएगा, फाई की वैल्यू आपकी क्या होने वाली है, फाई की वैल्यू आपकी होने वाली है वन, क्योंकि फाई क्या होता है आपका, phi is what, P V upon P S, ठीक है। और सैचुरेटेड स्टेट की बात करोगे तो पीवी आपका क्या हो जाएगा, पी एस के इक्वल हो जाएगा उस टेम्परेचर पे, या सुनो तो ये वैल्यू क्या आ जाएगी आपकी, वन आ जाएगी, राइट। तो ये फाई टू की वैल्यू वन है आपकी। पी टू आपका क्या है, हंड्रेड किलो पास्कल है, एंड टी टू आपका फिफ्टीन डिग्री सेल्सियस है, ठीक है। तो इस तरह से आपको ये सारी वैल्यू यहाँ पे भी गिवन है, राइट। और आपसे आपको इसके अलावा क्या दिया हुआ है, सैचुरेशन प्रेशर दिया हुआ है थर्टी डिग्री सेल्सियस पे। तो थर्टी डिग्री सेल्सियस पे मतलब पी एस वन की वैल्यू दी है four point two four kilo pascal, और आपको फिफ्टीन डिग्री सेल्सियस पे जो पी एस टू दिया हुआ है ये दिया है one point seven kilo pascal, right. ये आपको टोटल डेटा दिया हुआ था और आपसे पूछा गया था कि ये जो एम एफ होगा ये वैल्यू कितनी होगी in gram per kilogram of dry air, right, ठीक है। तो यहाँ पे हम कंजर्वेशन ऑफ मास लगाते हैं। सी इस स्टडी में आपका जो एम ए है वो क्या रहता है, सेम रह जाता है, ठीक है ना। जो इनलेट पे था वही क्या होगा, पास करने के बाद एग्जिट पे भी जो एम ए होगा वो सेम रह जाएगा। मॉइस्चर में जो भी चेंज आ रहा होगा वो किसमें आ रहा होगा, वाटर वेपर के मास में चेंज आ रहा होगा। मतलब मैं क्या बोल रहा हूँ कि जो एम ए वन है, जो इनलेट पे मास है, यहाँ इनलेट पे जब मॉइस्चर थी तो इसमें जो ड्राई एयर वाला पार्ट था वो एम ए वन था, तो ये ड्राई एयर वाला पार्ट जो होगा जब ये मॉइस्चर पास कर जाएगी तो एग्जिट पे जो ड्राई एयर वाला पार्ट होगा वो सेम रह जाता है, उसमें कोई भी चेंज नहीं आता है। मतलब M A one is equal to what, M A two, इसको हम एम ए के इक्वल ले ले रहे हैं, राइट। वाटर वेपर में क्या होगा, चेंज होगा, क्योंकि कुछ की कुछ वाटर क्या हो जा रहा है, कुछ वाटर वेपर कंडेंस हो जा रहा है, राइट। तो इनिशियली अगर मैं बोल रहा हूँ इनलेट पे, इनलेट पे जो जब भी जो टोटल एयर मॉइस्चर की बात कर रहे हैं, अगर उसमें वाटर वेपर एम वी वन था, ठीक है, तो फाइनली क्या होगा, फाइनली एग्जिट पे अगर मैं बोल रहा हूँ ये एम वी टू है, प्लस कुछ क्या हो रहा है, जो इनिशियली जो भी आ रहा था उसी में से कुछ क्या हो जा रहा है, कंडेंस हो जा रहा है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, कुछ जो कंडेंस हो जा रहा है प्लस रिमेनिंग आपका क्या होगा, एग्जिट पे मिलेगा। तो आप इस तरह से ये, अ, मास कंजर्वेशन आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, राइट। अब मैं क्या करना चाहता हूँ, इस एमवी को मतलब मास ऑफ वाटर वेपर को किसके टर्म्स में, स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी के टर्म्स में लिखने जा रहा हूँ। देखिए स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी क्या होती है, mass of water vapour upon mass of dry air. तो देखो यहाँ से मास ऑफ वाटर वेपर क्या हो जाएगा, ओमेगा इंटू एम ए। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, सी यहाँ पे वन की बात कर रहे हैं तो क्या हो जाएगा, एम वी वन क्या हो जाएगा, omega one into what, M A one is equal to what, omega two, इसको क्या लिख सकते हैं, omega two into what, M A two plus M F, right.
Omega one M V one को हमने रिप्लेस किया omega one M A one से, इस तरह से, और एम वी टू को रिप्लेस किया omega two M A two से, right. M A one M A two equal है, एम ए के इक्वल है, तो मैं इसको एम ए लिख दे रहा हूँ, ठीक है। और यहाँ पे आपकी जो एम एफ की वैल्यू आ जाएगी, मतलब कंडेंस्ड लिक्विड की जो वैल्यू आ जाएगी वो क्या आ जाएगी, M A omega one minus M A omega two, right. M A को हम कॉमन ले ले रहे हैं, क्या हो जाएगा omega one minus omega two. और अगर आप यहाँ क्वेश्चन में देखोगे तो आपसे पूछा गया है पर KG of dry air, मतलब ड्राई एयर के मास को हम वन कंसीडर कर रहे हैं, ठीक है। तो एम ए की वैल्यू वन हो जाएगी, omega one minus omega two, ये आपका आंसर आ जाएगा। क्या हो जाएगा, omega one minus omega two. तो अभी आपको ओमेगा वन और ओमेगा टू कैलकुलेट करना है, ठीक है। ओमेगा वन और ओमेगा टू जब हम कैलकुलेट कर रहे होते हैं तो जो फॉर्मूला हम डायरेक्ट अप्लाई कर रहे हैं, क्योंकि ये जो फॉर्मूला आपका कैलकुलेट होके आता है वो इन्हीं वैल्यूज के लिए आता है, P V one upon P one minus P V one, यहाँ से आपको ओमेगा वन मिलेगा। और जब आप ओमेगा टू कैलकुलेट कर रहे होंगे तो आप क्या करेंगे, point six two two P V two upon P two minus P V two, right. तो देखो अभी आपके पास पी वी वन और पी वी टू नहीं है, तो P one P V two calculate कर लेते हैं। जब भी, जब भी आपको पी वन, सॉरी, जब भी आपको फाइव वन और टी वन पता होता है तो आप आराम से क्या कर सकते हैं, पी एस वन को कैलकुलेट कर सकते हैं। कैसे, जो आपकी रिलेटिव ह्यूमिडिटी होती है वो होती है क्या, पी वी वन मतलब partial pressure of water vapour upon saturation pressure of water vapour at the same temperature, ठीक है। तो ये फाइव वन is equal to क्या हो जाएगा, P V one upon P S one. तो यहाँ पे हम थर्टी डिग्री सेल्सियस पे बात कर रहे हैं, क्या हो जाएगा, ये वैल्यू दी है पॉइंट एट और पी वी वन हमें कैलकुलेट करना है, पी एस वन हमें यहाँ पे पता है four point two four, P V one को कैलकुलेट करेंगे तो ये वैल्यू आती है, मैंने कैलकुलेट कर रखी है, मैं आपको वैल्यू दे देता हूँ कि ये जो वैल्यू है वो कितनी निकल के आती है, राइट। ये वैल्यू आती है आपकी three point three nine two, three point three nine two, ठीक है। तो ये किलो पास्कल में वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे अगेन आपको फिर से क्या निकालना है, सेम तरीके से हम पी वी टू निकाल लेंगे, क्या हो जाएगा, फाइव टू की वैल्यू पता है हमें वन है, ये क्या हो जाएगा P V two upon P S two. तो पी वी टू आपका किसके इक्वल हो जाएगा, पी एस टू के इक्वल हो जाएगा, और पी एस टू है आपका वन पॉइंट सेवन किलो पास्कल। तो इस तरह से आपके पास पी वी वन आ गया, पी वी टू आ गया है, ठीक है। इन वैल्यूज को पुट कर देते हैं, ओमेगा वन और ओमेगा टू को कैलकुलेट कर लेते हैं, ठीक है। Six two two P V one आ गया आपका three point three nine two upon what one zero five. P one की वैल्यू आपको total pressure at inlet moisture का जो दिया है वन जीरो फाइव किलो पास्कल दिया हुआ था ऑलरेडी, ठीक है। Minus three point three nine two जब कैलकुलेट करते हो तो ये वैल्यू आ जाती है आपकी point zero two zero seven six, और ये जो वैल्यू आएगी वो किसमें आएगी, kilogram of water vapour per kilogram of dry air, right.
यहाँ से आपका ये ओमेगा वन आ गया। ओमेगा टू निकालना होगा तो सी यहाँ पे मैं वैल्यू पुट कर रहा हूँ पी वी टू की, और पी वी टू की वैल्यू आई है आपकी वन पॉइंट सेवन, और पी टू आपको टोटल प्रेशर एग्जिट पे कितना दिया हुआ है, हंड्रेड किलो पास्कल दिया हुआ है। तो यहाँ पे बहुत ईजी हो जाएगा आपको, बस आपको क्या करना है, इसको कैलकुलेट करना है। जब इसको कैलकुलेट करेंगे, मैंने वैल्यू ऑलरेडी कैलकुलेट कर रखी है, तो वैल्यू आती है आपकी point one zero seven five. Again ये जो वैल्यू आएगी वो kilogram of, uh, water vapour per kilogram of dry air आने वाली है, राइट। तो आपके पास ओमेगा वन और ओमेगा टू की वैल्यू है, इन दोनों को यहाँ पे पुट कर देते हैं तो आपको क्या मिल जाएगा, कंडेंस्ड मास मिल जाएगा वाटर वेपर का। ये है आपका क्या, point zero two zero seven six minus point, ये जो वैल्यू थी, आई एम सॉरी, ये जो वैल्यू थी आपकी किसमें, ये वैल्यू कितनी है, ये point zero one zero seven five है, तो ये आ जाएगी zero one zero seven five, ठीक है। जब हम इसको कैलकुलेट करेंगे, इनको सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो वैल्यू आएगी point zero one zero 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 three kilogram of water vapour per kilogram of dry air, ठीक है ना। आंसर आपसे पूछा गया था, देखो आपको ध्यान रखना है हमेशा यूनिट्स का ध्यान रखना होता है, यहाँ पे गलती होती है आपसे, ठीक है ना। पूछा गया है ग्राम पर kilogram of dry air में, तो ये हो जाएगा आपका कितना, ten point zero zero gram per kilogram of dry air, ठीक है। तो ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो जिसने भी टेन लिखा है उसका आंसर करेक्ट है, ठीक है।